नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत एक sandesh lekhan लेकर आया हूं। तो sandesh lekhan यह है अनौपचारिक sandesh lekhan, ठीक। तो इसका प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, अपने मित्र को हनुमान जन्मोत्सव पर लगभग 40 शब्दों में एक शुभकामना संदेश लिखिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम प्रश्न को ठीक से भली बात पढ़कर समझ लेंगे। तो आपको sandesh lekhan किसको लिखना है, मित्र को, और किस पर लिखना है, जन्मोत्सव पर। और शब्दों की सीमा कितनी रहेगी, लगभग 40। तो ये किसके अंतर्गत आता है, अनौपचारिक, ठीक है। तो हम परीक्षा में अनौपचारिक sandesh lekhan ये हेडिंग कभी नहीं डालेंगे, सिर्फ दिए गए प्रश्न के उत्तर ही डालेंगे। जैसे तो हम पहले लिखेंगे उत्तर, उत्तर में हमने लिख दिया हनुमान जन्मोत्सव पर शुभकामना संदेश। अगर हनुमान पर जन्मोत्सव संदेश लिखना अगर आपको ना आए, ये इतना, अगर इसमें किसी प्रकार की कोई कठिनाई आ रही है तो उसके स्थान पर सिर्फ क्या लिख दो, sandesh lekhan मात्र लिख दो, ठीक। तो ऐसा भी हम कर सकते हैं। अब उसके बाद एक हम क्या करेंगे, बॉक्स बना लेंगे। जैसे ये पूरा बॉक्स बना इस तरह से, बॉक्स बनाने के बाद हम सबसे ऊपर लिख देंगे क्या, शुभकामना संदेश। अब उसके बाद फिर नीचे हम बाएं साइड लिखेंगे दिनांक। दिनांक हमने लिख दिए 16 अप्रैल 2000 और दो एक्स बना दिए। दो एक्स इसलिए बना दिए हैं ताकि इससे जो सही वर्ष है वो छिप जाता। परीक्षा में हम कभी नाम, पता और वर्ष सही नहीं लिखते हैं। और फिर ठीक उसी के नीचे हम लिख देंगे समय। तो हमने समय लिख दिया आठ बजकर तीस मिनट यानी साढ़े आठ बजे। आप तो दिनांक और समय कोई भी लिख दो जो आपको उचित लगता हो। अब उसके बाद हमने एक लिख दिया है, काव्य लिख दिया है यानी दुआ, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। तो कोई भी आप ऐसे अगर कोई sandesh lekhan लिखो उसमें अगर याद हो तो लिख दें, अगर ना याद हो तो गद्य में लिख दें। फिर उसके पश्चात लिख दिया, आपको तथा आपके परिवार को हनुमान जन्मोत्सव की बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री राम भक्त हनुमान जी की कृपा आप सभी पर हमेशा बनी रहे। तो अगर आपको लगता है कि ये जो का भैया हमें नहीं आएगा, इसको ना आए तो ये मत लिखो, तो फिर उसके स्थान पर ये गद्य लिख दो, ठीक है। और अगर चार लाइनें आपको का बात चाहे, या तो आप चार लाइनें काव्य की लिख दो या फिर गद्य की लिख दो, और चाहो तो आप ऐसे एक लाइन गद्य काव्य की लिख दो और ये दो लाइनें गद्य की लिख दो, जो आपको उचित लगे वैसा कर सकते हो। और फिर हम उसके बाद अंत में लिख देंगे मित्र, यानी मित्र एक मित्र दूसरे को लिख रहा और नीचे उसके लिख देंगे का खागा, ठीक। तो इस प्रकार ये हमारा sandesh lekhan पूरा कंप्लीट हो गया। बहुत ही छोटा और सरल है। अगर आपने बहुत साफ सुथरा, स्वच्छ और सही sandesh lekhan लिखा तो निश्चित तौर में आपको पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। अब जो महत्वपूर्ण बात है वो याद रख लो। जैसे हम ये जो वाक्य लिखते हैं हमेशा कैसे लिखनी चाहिए? जो आप सही सरल शुद्ध लिख पाते हो। जो कठिन और मुश्किल लिखते हो उन्हें कभी ना लिखें। अगर आपने कठिन और मुश्किल शब्द लिख दिए और किसी प्रकार की अशुद्धियां होगी तो फिर क्या हो गए, आपके अंक कट जाएंगे। इसलिए अंक ना कटें, उससे बचने के लिए सबसे अच्छा तरीका है सा शुद्ध और सही, जो जो शब्द आपको सही लिखने आते हैं उन्हीं का ही प्रयोग करेंगे तो आपके अंक नहीं कटेंगे। तो आशा करता हूं कि ये sandesh lekhan आपको समझ में आ गया। अगर कोई ऐसा विषय जिस पर sandesh lekhan आपको लिखना हो और आ ना रहा और वो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण, तो हमें कमेंट करके अवश्य लिखिएगा। तो फिर ये छोटा सा संदेश आपको पसंद भी आया होगा और आपने सीख भी लिया होगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।